जय हिंद साथियों, आप सभी का वेलकम करता हूं आपके चैनल jha maths magic पे, जहां रखते हैं हम आपको प्रोसेस सलेक्शन तक पूरा अपडेट और देते हैं रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। आज के इस पूरे के पूरे वीडियो में बात करेंगे Azim Premji Foundation के बारे में। जी हाँ, Azim Premji Foundation के बारे में, जहां पे दो तरह के वैकेंसी निकल के सामने आ रहा है। एक है रिसोर्स पर्सन का, दूसरा है टीचर का। टीचर में भी हर एक सब्जेक्ट के टीचर का, रिसोर्स पर्सन और टीचर, ये दो तरह का वैकेंसी निकल के सामने आ रहा है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि अगर हम इंडिया की बात कर ले तो जितने भी डोनेट करने वाले होते हैं, डोनेट करते हैं, उनमें अजीम प्रेमजी का नाम टॉप में आता है, क्योंकि ये बहुत सारा डोनेट करते हैं अपने पैसे को, और उसी में से ये चलाते हैं Azim Premji Foundation, जो एजुकेशन पे काम करता है, जो गवर्नमेंट के स्कूल के साथ साथ अपना भी स्कूल चलाता है, वो भी जो है ना एक एनजीओ के तहत चलाता है। मतलब इसमें प्रॉफिट उनका कोई मतलब नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ लोगों की मदद करना और एजुकेशन स्तर को जो है ना बहुत ही आ, कह सकते हैं कि एजुकेशन स्तर को उठाने का काम करते हैं। अगर आप Azim Premji Foundation में काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया और शानदार अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहाँ पे आपको शानदार सैलरी मिलता है, सीखने का बहुत सारा ऑप्शन होता है और साथ में आपका कैरियर जो है ना सर, यहाँ पे अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो कैरियर ग्रोथ बहुत ही ज्यादा है। आज हम इस पूरे वीडियो में बात करेंगे Azim Premji Foundation में रिसोर्स पर्सन एंड टीचर। तो सबसे पहले जो है ना, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो अभी Azim Premji Foundation में रिसोर्स पर्सन और टीचर का वैकेंसी निकल के सामने आ रहा है। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं किसी भी सब्जेक्ट से हो तो सबसे पहली बात ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास B.Ed या D.El.Ed, ठीक है, इस तरह का डिग्री होना चाहिए। मतलब टीचर ट्रेनिंग का डिग्री आपके पास होना चाहिए। अगर आप किसी भी स्टेट से हो वहां पे उसका अलग अलग नाम हो सकता है, तो वो डिग्री आपके पास होना चाहिए। अगर आप रिसोर्स पर्सन का फॉर्म भर रहे हो तो आपके पास पीजी का डिग्री होना चाहिए, और साथ में आप एजुकेशन फील्ड में आपको एज अ स्कूल में काम करने का या कहीं भी, ठीक है, एजुकेशन फील्ड से जो है ना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। टीचर के लिए कोई एक्सपीरियंस mandatory नहीं है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपका सीवी जो है ना ज्यादा स्ट्रांग बन जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसका जो प्रोसेस होता है ना वो चार पांच स्टेप में होता है। हर एक महीने आपको, हर एक, एक महीने दो महीने पे यहाँ पे वैकेंसी देखने को आपको मिल सकता है। इसका सबसे पहले क्या होता है कि आपको जो ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है, सीवी अपलोड करना होता है। जब सीवी आप अपलोड कर लेते हैं, इसके बाद आपका सीवी शॉर्टलिस्ट होता है। ईमेल आईडी के माध्यम से आपको जो है ना ये सूचित किया जाता है कि आपका एग्जाम का डेट ये है और ऑनलाइन एग्जाम होगा। एग्जाम ऑनलाइन होता है और उस ऑनलाइन एग्जाम में जो है ना ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन होता है, कुछ डिस्क्रिप्टिव भी क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन कंसेप्ट बेसिस पे होता है, सोशल इशू पे होता है, एजुकेशन रिलेटेड होता है, आर्टिकल से होता है, कॉन्स्टिट्यूशन से होता है, यही सब क्वेश्चन होता है। इसके बाद जब आप क्रैक कर देते हो रिटन एग्जामिनेशन तो आपका टेलीफोनिक इंटरव्यू होता है। Telephonic interview you can say कि बस आपका एक सीवी जो है, जो फॉर्म भरे हुए होते हो ना, उसी को मिलाता है, आपसे फोन पे बात करते हैं कि आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हो, ऐसे आपका एक्सपीरियंस ये है, यही सब बात करते हैं आपसे।
जब वो आप क्रैक कर देते हो तब आपका जो है ना वन टू वन इंटरव्यू होता है, दैट इज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से होता है। इसमें आपका नॉलेज टेस्ट होता है कि आप जिस सब्जेक्ट के लिए टीचर के लिए कर रहे हो या रिसोर्स पर्सन के लिए कर रहे हो, तो क्या आपको उस सब्जेक्ट पे पकड़ है, साथ में आप जो है ना किस तरीके से अपनी बातें को रखते हो, ये पूरे के चीज चेक होता है। कंसेप्ट जो है ना यहाँ पे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और खास के मैथ के लिए। अगर आप रिसोर्स पर्सन के लिए करते हो तो इसका जो फाइनल इंटरव्यू होता है उसमें लीडरशिप क्वालिटी जांच किया जाता है। तो लीडरशिप क्वालिटी जांच किया जाता है जिसमें यह देखा जाता है कि क्या आप पूरे स्कूल के टीचर को लेके एक ब्लॉक स्तर पे अगर आपको रिसोर्स पर्सन बनाया जाता है तो बहुत सारा स्कूल होता है, तो उसमें जितने भी स्कूल के टीचर होते हैं उनको साथ लेके आगे बढ़ सकते हैं। क्या सीखने और सिखाने का जो ये प्रक्रिया है Azim Premji Foundation को, उसको आगे आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है। अभी जो है ना इसका लास्ट डेट 18 को ही है और एग्जाम डेट भी जो है ना इसी महीने में ही है। तो आप अगर फॉर्म नहीं भरे हैं तो अभी जाइए फटाफट, ठीक है ना, और जल्दी से फॉर्म भर लीजिए। फॉर्म भरने में ज्यादा समय नहीं लगता है, एक रुपया भी आपसे लिया नहीं जाता है। जो है इसका प्रोसेस ही है, क्योंकि यहाँ पे टैलेंट जो है ना सर बहुत जरूरी होता है। अगर आप में टैलेंट है उनके लिए शूट करते हैं, मतलब उनके ऑर्गेनाइजेशन के लिए आपका पर्सनालिटी शूट करता है, तो डेफिनेटली वो आपको रिक्रूट करते हैं और बहुत ही शानदार सैलरी देते हैं। कितने लोग पूछते हैं सर सैलरी क्या होता है, वो आपसे ही पूछते हैं कि कितना चाहिए आपको, ठीक है। अगर आप सूट कर जाता है उनका जो है ना फाउंडेशन में आपका पर्सनालिटी, आपका नॉलेज, आपका एक्सपीरियंस, तो they will hire you at any cost. हो सकता है आप सिक्सटी थाउजेंड भी मांगो तो भी वो हायर कर लेंगे, क्योंकि उनके पास बहुत सारा पैसा है, ठीक है। चलिए, कैसा लगा आपको वीडियो ये जरूर बताइएगा और साथ में कमेंट करके अपने क्वेरी को भी पूछिएगा। Azim Premji Foundation रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो वो भी बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए, बेस्ट ऑफ लक जो लोग भी फॉर्म भर रहे हैं, बेस्ट ऑफ लक।